Hey guys, welcome back to my YouTube channel Bams Gyan. तो आज हम स्टार्ट करेंगे रसशास्त्र में धातु-उपधातु प्रकरण अध्याय में त्रिविध लौह पाक के बारे में। ठीक है, त्रिविध लौह पाक के बारे में जो कि एग्ज़ाम में मोस्टली पूछा जाता है पाँच नंबर के अंदर, तो उसको हम देखेंगे। तो वीडियो अच्छे से देखिएगा ताकि आपको समझ में आ जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं त्रिविध लौह पाक। त्रिविध लौह पाक, त्रिविध पाक के क्रम में सर्वप्रथम भानुपाक, सबसे पहले भानुपाक आता है, फिर स्थाली पाक और अंत में पुटपाक। तो बेसिकली इसमें तीन पाक होता है। पहले हम भानुपाक करते हैं, फिर स्थाली पाक और लास्ट में पुटपाक। तो ये बेसिक पॉइंट ये है कि इसका तीन पार्ट में हम डिवाइड करते हैं। करने पर निरुद्ध लौह भस्म प्राप्त हो जाता है। निरुद्ध मतलब ये मैंने बताया था परिभाषा प्रकरण अध्याय में, ये, ये इसी रसशास्त्र के सेकेंड अध्याय में। निरुद्ध क्या होता है? निरुद्ध वो होता है जब हम किसी लौह आदि, लौह धातु धातु भस्म को चांदी के टुकड़े के साथ मिलाकर मूसा में धमन करते हैं। अगर उस भस्म का थोड़ा अंश भी यदि चांदी के साथ नहीं चिपकता तो उस भस्म को भस्म को हम निरुद्ध भस्म कहते हैं। बाकी मैं परिभाषा प्रकरण में जितने भी निरुद्ध है, उत्तम है, अपुनर्भव है, ध्रुति है, मृत लोह है, कजली है, अमृतीकरण, लोहितीकरण, तो ये सब मैंने चैनल पे वीडियो अपलोड कर दिया है। तो जिन्होंने नहीं देखी वो जाके चैनल में प्लेलिस्ट ओपन करके देख सकते हैं। ठीक है, अगर उनको नहीं मिल रही है तो ऊपर दिए गए आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं और मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक डाल दूंगा। ठीक है, तो ये हो गया त्रिविध लौह पाक में तीन पाक होंगे, भानुपाक, स्थाली पाक और पुटपाक। यह विधि रसेंद्र सार संग्रह द्वारा निर्दिष्ट है। तो ये जो तीन त्रिविध लौह पाक बताया गया है ये रसेंद्र सार संग्रह द्वारा निर्दिष्ट या बताई गई है, जिसमें लौह भस्म का निर्माण की प्रक्रिया को तीन उपक्रमों में विभक्त किया गया है। तो हम ये लौह भस्म जब का निर्माण जब करते हैं तो इनकी ये प्रोसेस तीन उपक्रम में विभक्त मतलब डिवाइड किया गया है। भानुपाक सबसे पहले आता है भानुपाक। तो भानुपाक के बारे में देखते हैं। इस विधि में त्रिफला क्वाथ में लौह चूर्ण को तीव्र धूप में सुखाया जाता है, इसलिए इसे हम भानुपाक कहते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, जो लौह चूर्ण होता है उसको हम त्रिफला क्वाथ में तीव्र धूप में या तेज धूप में उसको सुखाते हैं, इसलिए इसको हम भानुपाक कहते हैं। अब ये देखो, ये डिफिनीशन हो गई, इतनी इतनी ये डिफिनीशन हो गई। ठीक है, ये डिफिनीशन हो गई। इसके बाद ये विधि है, जो ये बताई गई, इसके बाद ये विधि बताई गई है। ठीक है, ये विधि है।
इसके बारे में हम देखते हैं विधि के बारे में। तो कैसे हमको करना है, तो सूक्ष्म लौह के सूक्ष्म शुद्ध लौह के सूक्ष्म पत्रों को, जो शुद्ध लौह लेना है उसको हमको सूक्ष्म पत्र में पत्र ले लेना है उसका, मतलब टुकड़े कर लेना है छोटे छोटे। उसके बाद उदुखल यंत्र में रख कर, मतलब उलूखल यंत्र में रख कर लौह की मुसली से कूट कर सूक्ष्म चूर्ण करके अनेक बार त्रिफला जल से प्रक्षालित करें। मतलब जो हम शुद्ध लौह के सूक्ष्म पत्र ले रहे हैं उसको उलूखल यंत्र में कूट कर मुसली से कूट कर सूक्ष्म चूर्ण करके अनेक बार, मतलब का मेनी टाइम्स उसको हम त्रिफला जल से प्रक्षालित करना है। अब इस लौह चूर्ण जो हम कूट चुके हैं और उसको त्रिफला जल से प्रक्षालित कर चुके हैं, उसको लौह चूर्ण में, उस लोह लौह चूर्ण में हमको त्रिफला क्वाथ मिलाकर किसी पात्र में रखकर तीव्र धूप में सुखाना है। तो जो हम लौह चूर्ण बना चुके हैं और उसको त्रिफला जल से प्रक्षालित कर चुके हैं, उस लौह चूर्ण में त्रिफला क्वाथ मिलाकर किसी पात्र में रखकर तीव्र धूप में सुखाना है। जब त्रिफला क्वाथ जब त्रिफला क्वाथ सूख जाए तो पुनः उसमें त्रिफला क्वाथ डालते रहें। ठीक है, जब त्रिफला क्वाथ तो धूप, तीव्र धूप की वजह से सूख जाए तो उसमें हमको बार बार त्रिफला क्वाथ डालना है और ये यही विधि हमको तीन या सात बार त्रिफला क्वाथ डालकर सुखाने से भानुपाक हो जाता है। मतलब कितनी बार हमको डालना है, या तो हम तीन बार डालेंगे या सात बार, ठीक है। तो इससे क्या होता है, भानुपाक हो जाता है। भानुपाक के लिए लौह चूर्ण के समभाग त्रिफला लेकर उसमें द्विगुण जल डालकर चतुर्थांश अवशिष्ट क्वाथ छान कर लेवें। जब हम भानुपाक करते हैं तो हम जो जितना लौह चूर्ण ले रहे हैं उसके समान भाग त्रिफला लेना है, उसमें दुगुना जल डालना है। जब ये त्रिफला और द्विगुण जल लेने लेते हैं, इसको अग्नि पर रखते हैं, जब इसका चतुर्थांश वन बाई फोर्थ जब जल का बचे तो उसको हम बचे हुए क्वाथ को छान कर लेना है। इस प्रकार लौह चूर्ण का धूप में पाक करने से इसे भानुपाक कहते हैं। ठीक है, तो पहला भानुपाक हो गया। इसमें हमको क्या करना है, शुद्ध लौह के सूक्ष्म पत्रों को लुखल यंत्र में मुसली के द्वारा कूट कर सूक्ष्म चूर्ण कर लेना है। उसके बाद त्रिफला जल से प्रक्षालित कर लेना है। फिर जो त्रिफला जल से प्रक्षालित किया हुआ लौह चूर्ण है उसमें हम त्रिफला क्वाथ मिलाते हैं और उसको तीव्र धूप में सुखाते हैं। जब त्रिफला क्वाथ सूख जाए तो उसमें हमको तीन या सात बार ये बार बार त्रिफला क्वाथ डालकर सुखाना है। मतलब यही तीन या सात बार प्रोसेस करनी है, क्रिया करनी है। इसी को हम भानुपाक कहते हैं। इसमें हमको लौह चूर्ण के समान त्रिफला लेना है और उसमें दो गुना जल डालकर जब चतुर्थांश अवशिष्ट क्वाथ बचे तो उसको हमको छान कर ले लेना है।
इस लौह चूर्ण को धूप में पाक करने से भानुपाक कहते हैं। इसके लिए श्लोक दिया गया है, ये आपको याद हो जाए तो बहुत अच्छा बात है। वराक्वाथ युतम लौहम भानो प्रखर भानुभि सुष्यन विपच्यते यस्मात् भानुपाकस्तथा स्मृता। तो ये रस तरंगिणी में दिया गया है, अगर ये आपको याद हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। छोटा सा श्लोक है, वरः क्वाथयुतम लौहम भानु प्रखर भानुभि सुष्यन विपच्यते यस्मात् भानुपाकस्तथा स्मृता। ठीक है, तो ये पहला हो गया हमारा भानुपाक। अब देखते हैं हम स्थाली पाक। स्थाली पाक में क्या है कि भानुपाक से प्राप्त लौह चूर्ण को त्रिफला क्वाथ में एक स्थाली में डालकर तीव्र अग्नि पर पकाकर सुखाने को स्थाली पाक कहते हैं। तो भानुपाक क्या हो गया, जब हम उसको धूप में सुखा रहे हैं त्रिफला क्वाथ डालकर, और स्थाली पाक क्या हो गया, इसको हम किसी चीज़ में डालकर, स्थाली में डालकर तीव्र अग्नि पर पकाकर सुखाते हैं, तो इसको हम स्थाली पाक कहते हैं, मतलब एक स्थान पे ऐसा कह सकते हैं। अब देखते हैं विधि। इस विधि में लौह चूर्ण से तीन गुना तीन गुणा त्रिफला लेकर सोलह गुने जल में पाक करके अष्टमांश क्वाथ छानकर स्थाली पाक के लिए लिया जाता है। तो भानुपाक में क्या था, हम लौह चूर्ण के समान भाग में त्रिफला ले रहे थे, दो गुना जल ले रहे थे जब, और चतुर्थांश बचे उसको हमको छान लेते थे, मतलब उस क्वाथ को छान लेते थे। और इसमें क्या है, स्थाली पाक में हम इसमें लौह चूर्ण के तीन गुना त्रिफला ले रहे हैं, उसको सोलह गुने जल में पका रहे हैं और आठ अष्टमांश मतलब आठवां अंश जब उसका बचे, वन बाई एट बचे उस जल का, तो हम उस क्वाथ को छान कर स्थाली पाक के लिए प्रयोग करते हैं। त्रिफला क्वाथ के अलावा इस लौह चूर्ण को शतावरी, भृंगराज, हस्तिकर्ण, पलासमूल, स्वरस आदि समभाग लेकर इनके साथ स्थाली पाक किया जाता है। ठीक है, अगर त्रिफला क्वाथ के अलावा हमें किसी चीज़ को प्रयोग करना है तो हमको लौह चूर्ण के समभाग में शतावरी, भृंगराज ये सारे का स्वरस लेकर स्थाली पाक करना है। इसके अलावा दोष विशेष शामक औषधि के स्वरस अथवा क्वाथ के साथ भी लौह लोहे का स्थाली पाक किया जाता है। इसके अलावा भी अगर हम त्रिफला क्वाथ नहीं ले रहे हैं, शतावरी, भृंगराज स्वरस नहीं ले रहे हैं, तो हम दोष विशेष शामक औषधि के स्वरस या क्वाथ के साथ लोहे का स्थाली पाक कर सकते हैं। यदि द्रव्य का स्वरस न मिले तो उस औषधि द्रव्य के मृदु, मध्य या कठिनता के ध्यान में रखकर यथानुक्रम चतुर्गुण, अष्टगुण अथवा षोडश गुण जल डालकर लौह चूर्ण के समान क्वाथ शेष रख कर स्थाली पाक करें। ठीक, अगर हमको स्वरस नहीं मिलता है तो हम औषधि के औषधि द्रव्य के मृदु, मध्य या कठिनता को ध्यान में रखकर चतुर्गुण, अगर मृदु है तो चतुर्गुण मतलब चार गुना पानी, मध्य है तो आठ गुना और कठिन है तो सोलह गुना पानी जल डालकर लौह चूर्ण के समान क्वाथ शेष रखकर स्थाली पाक करना है। इसके लिए श्लोक दिया गया स्थाली पाक का ये है कि त्रिफला क्वाथितोपेतम लौहम स्थाल्याम खर अग्निना सुस्यन विपच्यते यत्नात् स्थाली पाकस्तथा स्मृता। तो छोटा सा श्लोक है, ध्यान में रह जाए तो बहुत अच्छी बात है। त्रिफला क्वाथी क्वथित उपेतम लौहम स्थाल्याम खर अग्निना सुस्यन विपच्यते यत्नात् स्थाली पाकस्तथा स्मृता। रसतरंगिणी का यह श्लोक है। तो इसमें हो गया हमारा। इसमें क्या हम बेसिकली है कि हम जब जो भानुपाक से लोह चूर्ण को प्राप्त करते हैं उसको त्रिफला क्वाथ में एक इस त्रिफला क्वाथ से के मिलाकर एक स्थाली में डालकर तीव्र अग्नि पर पकाकर सुखाते हैं, इसी को हम स्थाली पाक कहते हैं। इसमें क्या कितना क्या लेना है हमको, जल कितना लेना है, त्रिफला कितना लेना है, तो इसमें हम लोह चूर्ण से तीन गुना त्रिफला लेना है और सोलह गुना जल लेना है। जब इसका वन बाई एट पार्ट बचे, मतलब अष्टमांश को बचे, तो इसको हम इस क्वाथ को हमको छान कर स्थाली पाक के लिए प्रयोग करते हैं। अगर हमको त्रिफला क्वाथ के अलावा कुछ प्रयोग करना है जैसे, तो हम लौह चूर्ण के समान भाग में शतावरी, भृंगराज, हष्टीकर्ण या पलाशमूल के स्वरस का प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा दोष विशेष शामक औषधियों के स्वरस का भी प्रयोग कर सकते हैं। अगर यदि द्रव का स्वरस न मिले तो हम मृदु, मध्य या कठिनता के अनुसार मृदु हो तो चतुर्गुण चतुर्गुण चार गुना, मध्य हो तो आठ गुना और कठिन हो तो सोलह गुना जल डालकर लोहे लोहे चूर्ण लोह चूर्ण के समान क्वाथ शेष रखकर स्थाली पाक करते हैं। तो ये हो गया। इसके बाद हम देखते हैं पुटपाक। तो इसके लिए श्लोक दिया गया है, वो पहले पढ़ देता हूँ। रस आदि भी भेष रस आदि भेष जानाम खल्वे लौहम विमर्दितम पुट स्तम पच्यते यस्मात् पुटपाकस्तथा स्मृता। ठीक है, तो ये ध्यान में रख लीजिए तो बहुत अच्छी बात है। रसादि भी भेषजानाम खल्वे लोहम विमर्दितम पुटस्थम पच्यते यस्मात् पुटपाकस्तथा स्मृता। इसको देखते हैं इसका अर्थ। इसमें क्या दिया गया है कि स्थाली पाक के बाद लोह चूर्ण को अनेक औषधियों औषधियों के स्वरस या क्वाथ के साथ मर्दन करके सुखाकर सराव संपुट में रखकर पुट देने की प्रक्रिया को पुटपाक कहते हैं। तो बेसिकली ये है कि जब हम स्थाली पाक कर लेते हैं, उस लो स्थाली पाक के बाद जो लोह चूर्ण बन होता है उसको हम अनेक औषधियों के स्वरस या क्वाथ के साथ मर्दन करके सुखाकर सराव संपुट में रखकर पुट देते हैं और इसी प्रक्रिया को हम पुटपाक कहते हैं। इसकी विधि बताई गई है कि कैसे करना है। तो स्थाली पाक से प्राप्त लोह चूर्ण को स्वच्छ जल से अच्छी तरह धोकर सुखाएं। तो हम जो स्थाली पाक से लोह चूर्ण को प्राप्त करते हैं उसको स्वच्छ जल से धुल लेना है और उसको और उसको सुखाना है। तत्पश्चात उसके बाद चूर्ण को खल्व में डालकर तत्तद दोषहर औषधियों के स्वरस या मतलब जब ये हम प्रक्षालित कर लिए हैं, शुद्ध होकर सुखा लिए हैं, उसके बाद उस चूर्ण को हम खलों में डालते हैं और दो सर औषधियों के स्वरस या क्वाथ से भली भांति खोट कर चक्रिका बनाकर सुखाएँ। तो इसको हमको चक्रिका बनाना है और उसको सुखाना है, फिर सराव संपुट में बंद कर गजपुट की अग्नि में पुटपाक करें। ठीक है, तो इसके बाद हमको सराव संपुट में बंद कर देना है उस चक्री को और गजपुट की अग्नि में पुटपाक करना है। और जिसको गजपुट के मतलब पुट के बारे में नॉलेज नहीं है या पुट का टॉपिक नहीं देखा है तो वीडियो मैंने डाल दी है चैनल पे, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में या आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो मैंने डिस्क्रिप्शन में भी लिंक डाल दूँगा पुट की, आई बटन पे भी ऊपर की तरफ, और प्लेलिस्ट में आप तो जाके देख ही सकते हैं, पहले से अपलोड है, तो आपको सारे पुटों के बारे में पता चल जाएगा। तो यहाँ क्या हो गया, हम चक्रिका चक्रिका बना ले, उसके बाद उसको हम सर चक्रिका को सराव संपुट में बनकर गजपुट की अग्नि में पुटपाक करें करते हैं। पुट देने पर लौह के संपूर्ण दोष नष्ट होकर गुणों की उत्पत्ति होती है। जब हम पुट देते हैं तो लौह के जितने भी दोष होते हैं वो नष्ट होते हैं और गुणों की उसमें वृद्धि होती है या उत्पत्ति होती है। एक बार पुटित लौह भस्म रसकर्म के लिए 10 से 100 पुटित लौह भस्म रोगों को दूर करने के लिए 100 से 1000 पुट दिया गया लौह भस्म रसायनार्थ तथा 10 से 500 पुट द्वारा निर्मित लौह भस्म वाजीकरण के लिए उपयोगी है। तो इसमें यह बताया गया है, अगर हम एक बार पुट देते हैं लौह भस्म को तो वो रस का रस रस कर्म के लिए प्रयोग कर सकते हैं उसको एक एक से मतलब एक बार। अगर हम 10 से 100 बार देते हैं तो उसको हम दोष रो सॉरी उस लौह भस्म को हम रोगों को दूर करने के लिए प्रयोग कर सकते हैं। अगर उसको हम 10 से 500 बार उसका पुट दिए हैं, उसको पुट दिए हैं, तो उस लौह भस्म को हम वाजीकरण के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। अगर हम उसको 100 से 1000 बार उसको पुट दिए हैं तो उसको हम रसायन के फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं। तो ये बताया गया है पुट के ऊपर की अगर हम एक पुट देते हैं, 10 से 100 पुट देते हैं, 10 से 500 पुट देते हैं या 100 से 1000 पुट देते हैं तो उसमें कौन-कौन सी क्वालिटी आएगी या कौन-कौन सी गुण आएंगे। तो यही है पुट देने की एक फ़ायदा है कि इसमें गुणों की वृद्धि होती है, गुण वृद्धि होती है। ठीक है, तो यहाँ पे कंप्लीट हो गया हमारा त्रिविध लौह पाक, जिसमें हमने देखा पहले में कि पहला था हमारा भानुपाक। इसमें था कि इसको हम लौह चूर्ण को त्रिफला क्वाथ में धूप में सुखाते थे।
ठीक है, ये और इसको हम भानुपाक कहते थे। इसमें हम हमें लौह चूर्ण के समभाग में समान सेम अमाउंट में त्रिफला लेना था और दो गुना जल लेना था और चतुर्थांश जब उसका शेष रहे तो उसको हम छानकर क्वाथ के रूप में प्रयोग करते थे। और स्थाली पाक में क्या है कि जब हम भानुपाक से जो हम लोह चूर्ण को प्राप्त करते हैं उसको त्रिफला क्वाथ में एक स्थाली त्रिफला क्वाथ में मिलाकर एक स्थाली में डालकर तीव्र अग्नि पर पकाकर सुखाते हैं तो उसे हम स्थाली पाक कहते हैं। इस विधि में हम लोह चूर्ण से तीन गुना त्रिफला लेते हैं और सोलह गुना जल मिलाते हैं। जब वन बाई एट पार्ट उस जल का बचे मतलब अष्टमांश बचे तो उसको उस क्वाथ को हम स्थाली पाक में प्रयोग करते हैं। अगर हम स्थाली पाक में उसका मतलब त्रिफला क्वाथ का के अलावा कुछ प्रयोग करना चाहते हैं तो हम उसको सेम अमाउंट में लेते हैं लौह चूर्ण के, जिसमें हम ले सकते हैं शतावरी शतावरी स्वरस, भृंगराज स्वरस, हस्ती कड़ या पलाश मूल का स्वरस। ठीक है, अगर स्वरस नहीं मिलता तो हम द्रव्य के या औषधि द्रव्य के मृदु मध्य या कठिनता के अनुसार उसमें चार गुना, आठ गुना या सोलह गुना पानी मिलाकर क्वाथ को बनाते हैं। पुटपाक में क्या था कि जब हम स्थाली पाक के बाद जो लौह चूर्ण को प्राप्त करते हैं उसमें अनेक औषधियों के स्वरस या क्वाथ के साथ उसको मर्दन करके सुखा कर सराव संपुट में रख कर सराव संपुट में रख कर पुट देने की प्रक्रिया को हम पुटपाक कहते थे। ठीक है, पुटपाक, ठीक है, ये हो गया। उसमें इसमें हमको क्या करना था कि जब हम स्थाली पाक कर लें तो उस लोह चूर्ण को अच्छी प्रकार से धोते थे। उसके बाद हम उस चूर्ण को खल में रख कर डालकर दो सर औषधियों के स्वरस या क्वाथ से उसको भली भांति हम चक घोट कर चक्रिका बनाते थे। फिर चक्रिका को सराव संपुट में रख कर बंद कर गजपुट की अग्नि में पुटपाक करते थे। पुट देने पर जो क्या होता है कि लोह के संपूर्ण दोषों का नाश हो जाता है और गुणों की उत्पत्ति हो जाती है। और इसमें यह बताया गया था कि अगर हम एक बार पुट देते हैं, एक बार पुट देते हैं तो उसमें रसकर्म के लिए उसको हम प्रयोग कर सकते हैं। दस से सौ बार देते हैं तो उसको हम रोगों को दूर करने के लिए उस लौह भस्म को प्रयोग कर सकते हैं। अगर सौ से एक हज़ार बार देते हैं उसको हम रसायन के फॉर्म में you, use कर सकते हैं। और अगर दस से हम पाँच सौ बार देते हैं इसको, मतलब दस से पाँच सौ बार पुट देते हैं उसको हम वाजीकरण के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा कंप्लीट हो गया त्रिविध लौह पाक। तो ये बेसिकली पाँच नंबर में पूछा जाता है, तो आप लोग अच्छे से पढ़िएगा, वैसे इतना हार्ड भी नहीं है। अगर श्लोक याद हो जाए तो आपका ये प्लस पॉइंट रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पे कंप्लीट हो गया हमारा त्रिविध लौह पाक। तो जो नए हों वो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और जो भी डाउट हो और कोई भी नए टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो हमें बताइए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।